एक और टॉपिक हम हिमाचल प्रदेश का देखने जा रहे हैं, जो है कि हिमाचल प्रदेश की कौन सी ऐतिहासिक इमारतें हैं और कौन से लेख हैं और किस स्थान पर ये स्थित हैं। और साथ ही हम देखेंगे कि इसका निर्माण किसने किया था इन इमारतों का। तो स्टार्ट करते हैं। पहला है कांगड़ा किला। तो कांगड़ा किला की जो स्थापना है किसने की है? सुशर्मा चंद ने की है और ये कांगड़ा में है। कांगड़ा किला इसकी स्थापना किसने की है? सुशर्मा चंद ने कांगड़ा में है। नेक्स्ट है जातक दुर्ग। तो जातक दुर्ग जो नाहन के पास है, इसकी स्थापना की है अमर सिंह थापा के बेटे रणजोर सिंह ने। जो अमर सिंह थापा के बेटे थे रणजोर सिंह, उन्होंने इसकी स्थापना की थी। तो नाहन में या नाहन के पास है वैसे तो जातक दुर्ग की स्थापना रणजोर सिंह के द्वारा नाहन में। नाहन दुर्ग बनाया गया था राजा कर्म प्रकाश के द्वारा। नाहन के जो राजा थे राजा कर्म प्रकाश, इन्होंने ही नाहन नगर की स्थापना की थी। तो नाहन दुर्ग की स्थापना कर्म प्रकाश के द्वारा, राजा कर्म प्रकाश के द्वारा नाहन में की गई है। नेक्स्ट है शीश महल और मोती महल। तो शीश महल और मोती महल भी नाहन में है। शीश महल और मोती महल भी नाहन में है और ये राजा फतेह प्रकाश के द्वारा बनाया गया था। जो शीश महल है और मोती महल है, ये राजा फतेह चंद प्रकाश जो थे उनके द्वारा बनाया गया था। कहाँ पर? नाहन में। शीश महल और मोती महल का निर्माण राजा फतेह चंद प्रकाश के द्वारा नाहन में किया गया था। नेक्स्ट है रानीताल बाग, ये भी नाहन में है और इसका जो निर्माण किसने किया है? शमशेर सिंह ने, राजा शमशेर सिंह ने रानीताल बाग को बनाया था। रानीताल बाग की स्थापना किसने किया है? राजा शमशेर सिंह ने नाहन में। नेक्स्ट है रॉबिनगढ़ दुर्ग। रॉबिनगढ़ दुर्ग जो है, रॉबिनगढ़ दुर्ग, इसकी स्थापना राजा वीर प्रकाश के द्वारा रॉबिनगढ़ में की गई है। रॉबिनगढ़ दुर्ग की स्थापना राजा वीर प्रकाश के द्वारा की गई है रॉबिनगढ़ में। रॉबिनगढ़ दुर्ग की स्थापना राजा वीर प्रकाश के द्वारा रॉबिनगढ़ में। नेक्स्ट है रानी का कोट दुर्ग। रानी का कोट दुर्ग जो है सेवंत सेन ने बनाया था। रानी का कोट दुर्ग किसने बनाया था? सेवंत सेन ने। और कहाँ पर? सुकेत रियासत में। इंपॉर्टेंट है ये, रानी का कोट दुर्ग बनाया गया है सेवंत सेन के द्वारा सुकेत रियासत में। रानी का कोट दुर्ग सेवंत सेन के द्वारा सुकेत रियासत में बनाया गया था। रानी का कोट दुर्ग कहाँ पर है? सुकेत में। रानी का कोट दुर्ग है सुकेत में और सेवंत सेन के द्वारा बनाया गया था। सरखपुर दुर्ग, सरखपुर दुर्ग बनाया गया है सिद्धसेन के द्वारा मंडी में। सरखपुर दुर्ग बनाया गया है सिद्धसेन के द्वारा कहाँ पर? मंडी रियासत में। तो सरखपुर जो दुर्ग था वो सिद्धसेन के द्वारा बनाया गया था मंडी में। सरखपुर दुर्ग सिद्धसेन के द्वारा मंडी में बनाया गया था। नेक्स्ट है दमदमा महल। तो दमदमा महल बनाया गया है सूरज सेन के द्वारा। दमदमा महल बनाया गया है किसके द्वारा? सूरज सेन के द्वारा। कहाँ पर? ये भी मंडी में है। दमदमा महल सूरज सेन के द्वारा बनाया गया है मंडी में। दमदमा महल सूरज सेन के द्वारा मंडी में बनाया गया है। एक और जो सूरज सेन के द्वारा बनाया गया वो है कमलागढ़ दुर्ग। कमलागढ़ दुर्ग ये भी सूरज सेन के द्वारा मंडी में बनाया गया।
तो दमदमा महल और कमलागढ़ दुर्ग, दमदमा महल और कमलागढ़ दुर्ग सूरज सेन के द्वारा, राजा सूरज सेन के द्वारा मंडी में बनाए गए हैं। मंडी में राजा सूरज सेन के द्वारा दो इंपॉर्टेंट जो मॉन्यूमेंट्स बनाए गए हैं वो हैं दमदमा महल और कमलागढ़ दुर्ग। नेक्स्ट है शाहपुर किला। शाहपुर किला जो है ये भक्तमल के द्वारा बनाया गया है। शाहपुर किला भक्तमल के द्वारा शाहपुर कांगड़ा में, शाहपुर कांगड़ा में शाहपुर किला बनाया गया है। किसके द्वारा? भक्तमल के द्वारा। जो भक्तमल थे उनके द्वारा शाहपुर किला बनाया गया है। और जो शाहपुर किला है ये शाहपुर स्थान पर ही है और शाहपुर स्थान कहाँ पड़ता है? कांगड़ा में। शाहपुर किला शाहपुर कांगड़ा में बनाया गया है किसके द्वारा? भक्तमल के द्वारा। नेक्स्ट है मुकोट दुर्ग। मुकोट दुर्ग किसने बनाया था? सलीम शाह सुर ने बनाया था। मकोट दुर्ग बनाया था सलीम शाह सुर ने। मकोट दुर्ग बनाया था सलीम शाह सुर ने कहाँ पर? नूरपुर कांगड़ा में। तो ये मकोट दुर्ग भी इम्पोर्टेंट है। तो मकोट दुर्ग बनाया गया था सलीम शाह सुर के द्वारा नूरपुर कांगड़ा में। मकोट दुर्ग बनाया गया था सलीम शाह सुर के द्वारा नूरपुर कांगड़ा में मकोट दुर्ग की स्थापना की गई थी। मकोट दुर्ग सलीम शाह सुर के द्वारा नूरपुर कांगड़ा में बनाया गया था। मकोट दुर्ग किसके द्वारा? सलीम शाह सुर के द्वारा कहाँ बनाया गया है? नूरपुर कांगड़ा में। नेक्स्ट है नगरकोट किला। तो नगरकोट किला कांगड़ा किला की बात है, ये बनाया गया सुशर्मा चंद के द्वारा नगरकोट कांगड़ा में। नगरकोट किला सुशर्मा चंद और नगरकोट कांगड़ा। नेक्स्ट है जगतखाना एवं स्वारघाट। ये टैंक है जगतखाना और स्वारघाट टैंक, ये राजा हीराचंद के द्वारा बनाया गया है बिलासपुर में। जगतखाना एवं स्वारघाट टैंक जो है ये हीराचंद के द्वारा बिलासपुर में बनाया गया है। बिलासपुर के राजा हीराचंद के द्वारा जगतखाना और स्वारघाट टैंक बनाया गया था, जिसको लोकल लैंग्वेज में टैंक को टोबा भी कहा जाता था। नेक्स्ट है टैंक संगवाना। ये टैंक संगवाना जो है ये भी बिलासपुर में है और ये विजयचंद के द्वारा बनाया गया है, राजा विजयचंद। कहीं कहीं पर इन विजयचंद का नाम बिजाई चंद भी दिया गया है, तो आपको याद रखना है टैंक संगवाना जो है वो विजयचंद के द्वारा बिलासपुर में बनाया गया है। साथ ही विजयचंद ने बिलासपुर में एक रंग महल का निर्माण भी कराया था। तो बिलासपुर के जो राजा विजयचंद हुए हैं उन्होंने क्या दो चीज़ें बनाई हैं? टैंक संगवाना और रंग महल, जो कि उन्नीस सौ में बनाया था। रंग महल तो उन्होंने उन्नीस सौ ईस्वी में बनवाया था और साथ ही टैंक संगवाना। तो बिलासपुर में जो टैंक संगवाना है और रंग महल है, दोनों का निर्माण किसने कराया? राजा विजयचंद ने। बिलासपुर के टैंक संगवाना और रंग महल का निर्माण, रंग महल बनाया उन्नीस सौ ईस्वी में, दोनों जो बिलासपुर में है और दोनों के दो विजयचंद के द्वारा बनाए गए हैं। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है वो है छातीपुर किला। तो छातीपुर किला बनाया गया है राजा संसार चंद के द्वारा, जब इन्होंने बिलासपुर पर जीत हासिल की थी 1795 के आसपास। तो 1795 में संसार चंद ने जब बिलासपुर पर विजय प्राप्त की, कहीं कहीं पर 1794 भी दिया गया है, पर 1795 थोड़ा एग्जैक्ट आता है ईयर। तो संसार चंद के द्वारा छातीपुर किला कहाँ बनाया गया था? ये झंझियार धार बिलासपुर में बनाया गया था। झंझियार धार बिलासपुर में छातीपुर किला संसार चंद के द्वारा बनाया गया था।
नेक्स्ट है पत्थर पर लिखित राजघोषणा। पत्थर पर लिखित राजघोषणा किसके द्वारा स्थापित की गई है? अशोक ने बनाई है ये और कालसी उत्तराखंड में है ये। जो पत्थर पर लिखित राजघोषणा है ये अशोक के टाइम की है और राजा अशोक के द्वारा ये बनवाई गई थी। तो पत्थर पर लिखित राजघोषणा राजा अशोक के समय की है और कालसी उत्तराखंड में है। कालसी उत्तराखंड में पत्थर पर लिखित राजघोषणा अशोक के समय की है और ये कालसी उत्तराखंड में जो है ये पाई गई। हंडूर का किला, जो हिंडूर का किला है या नालागढ़ का किला बोल सकते हो, नालागढ़ को ही हिंडूर बोला जाता था पुराने टाइम में। तो हिंडूर का किला ये किसके द्वारा बनाया गया? कल्याण चंद के द्वारा बनाया गया नालागढ़ में। तो हिंडूर का किला कल्याण चंद के द्वारा बनाया गया था नालागढ़ में, हिंडूर नालागढ़ में। तो हिंडूर का ही नया नाम नालागढ़ है, तो कंफ्यूज मत होना। तो बोला गया है कि जो हिंडूर का किला है वो कल्याण चंद के द्वारा बनाया गया, राजा कल्याण चंद के द्वारा। तो जो ये कल्याण चंद है जिसने हिंडूर का किला बनाया था, ये कल्याण चंद बिलासपुर का राजा था। बिलासपुर का राजा जो कल्याण चंद था उसने हिंडूर का किला बनाया था नालागढ़ में, और इस कारण जो हिंडूर और बिलासपुर है इनके बीच में विवाद भी हुआ था और उसमें जो हिंडूर का राजा था वो मारा गया था। तो कल्याण चंद के जो बिलासपुर के राजा थे उनके द्वारा हिंडूर का किला बनाया गया था नालागढ़ में। नेक्स्ट है चंबा रंग महल। अभी हमने बिलासपुर वाला रंग महल देखा था जो उन्नीस सौ ईस्वी में विजय चंद ने बनाया था। यहाँ पर चंबा रंग महल की बात हो रही है तो ये उमेद सिंह ने बनाया था चंबा में। चंबा रंग महल किसने बनाया था? चंबा रंग महल उमेद सिंह ने बनाया है। कहाँ पर? चंबा में। साथ ही जो उमेद सिंह है उन्होंने नाडा महल भी बनाया है। नाडा महल भी बनाया उमेद सिंह ने। ये जो नाडा महल है ये चंबा में राजनगर में है। राजनगर का नाम जो उमेद सिंह के बेटे थे जो उनके नाम पर पड़ा है। उमेद सिंह के जो बेटे हुए हैं उनके नाम पर राजनगर का नाम पड़ा था। राज सिंह जो थे उमेद सिंह के बेटे। और बोला गया है कि चंबा रंग महल और नाडा महल, चंबा रंग महल और नाडा महल दोनों का निर्माण किसके द्वारा? उमेद सिंह के द्वारा। चंबा के राजा उमेद सिंह के द्वारा जो है चंबा रंग महल और नाडा महल का निर्माण किया गया था। दोनों ही चंबा में है। जो नाडा महल है वो चंबा में एग्जैक्ट राजनगर में है और राजनगर का नाम जो है इनके उमेद सिंह के बेटे राज सिंह के नाम पर पड़ा था। नेक्स्ट है तारागढ़ किला। तारागढ़ किला राजा जगत सिंह के द्वारा तारागढ़ चंबा में बनाया गया था। तारागढ़ किला जगत सिंह के द्वारा, राजा जगत सिंह के द्वारा तारागढ़ चंबा में बनाया गया था। तारागढ़ किला किसके द्वारा बनाया गया? तारागढ़ किला राजा जगत सिंह के द्वारा, और ये है तारागढ़ चंबा में। तारागढ़ किला राजा जगत सिंह के द्वारा तारागढ़ चंबा में बनाया गया है। तारागढ़ किला राजा जगत सिंह के द्वारा तारागढ़ चंबा में बनाया गया है। दिवरी कोठी और सैचुनाला पत्थर लेख मिले हैं, ये ललित वर्मन के समय के हैं और पांगी चंबा में पाए गए हैं। दिवरी कोठी और डिबरी कोठी और सैचुनाला पत्थर लेख, डिबरी कोठी और सैचुनाला पत्थर लेख ललित वर्मन के समय के हैं और ये पांगी चंबा में पाए गए हैं।
ललित वर्मन के समय में ये लिखे गए हैं डिबरी कोठी और सैचुनाला पत्थर लेख चंबा पांगी में। नेक्स्ट है लोह टीकरी पत्थर लेख। लोह टीकरी पत्थर लेख जसाटा वर्मन के समय का है और ये चुराहा चंबा में, चुराहा चंबा में। डिबरी कोठी और सैचुनाला पत्थर लेख ललित वर्मन के समय में और ये चंबा में तो पाए गए हैं, लेकिन एग्जैक्ट स्थान याद रखिएगा पांगी में। चंबा के पांगी में डिबरी कोठी और सैचुनाला पत्थर लेख ललित वर्मन के समय के पाए गए हैं। डिबरी कोठी और सैचुनाला पत्थर लेख कहाँ पाए गए हैं? चंबा के पांगी में। किसके समय के हैं? ये हैं ललित वर्मन के समय में। और लोह टिकरी पत्थर लेख किसके समय का है? जसाटा वर्मन के समय का, और ये चुराहा चंबा में पाए गए।